हाई फ्रेंज वालकम टू हाउ टू एक्सेस मैं आपका स्वागत है मेरा नम ठीका राम महातो सबसे पहले आगर आप लोगों ने मेरा यूटूब चैनल अभी देख सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले आज का मेरे टॉपिक है कि वाट्सअब को लैप्टॉप या डेक्स्टॉप पे कैसे एक्सेस किया जाता है तो आज मैं अप लोगों को यह बतलाओंगा कि वाट्सअब कैसे एक्सेस करें तो इसके लिए एक साइट है वेब.वाट्सअब.com जिसके दुवरा हम लोग क्यू आरकोर्ड को अपने स्मार्टफॉन से स्केन करते हैं तो सबसे पहले हम लोग Google Chrome को ओपन करेंगे यहां पे मेरा Google Chrome है तो मैं Google Chrome पे इंटर कर्प्रेश करता हूँ और मैं सबसे पहले Google को ओपन करता हूँ और सबसे पहले हम यहां पे अपन हो लेता हूँ कि मेरा जो Windows ओपन हुआ है वो मैक्सिमाइज है या नहीं तो इसके लिए हम Alt पलस अस्पेस परेश करेंगे मैक्सिमाइज अनवलेबल मिन्स मैक्सिमाइज यानि मेरा Windows है वो बिल्कुल मैक्सिमाइज है तो अब यहां पे सर्च है तो मैं यहां पे टाइप करता हूँ वेब.whatsapp.com मैंने वेब.whatsapp.com में लिखा और इसके बाद इंटरप्रेश किया अब हमको यहां पे देखना है कि वेब.whatsapp.com का ओफिसल साइट कुनसा है और वहां पे सबसे पहलाण हो जाएंगे तो माउस के दिवरा हम लोग जाने सकते है इसलिए मैं टेप से नीचे की ओर चलता हूँ तो यहां पे पहला लिंक आया है वो है वेब.whatsapp.com का जो वहां पे whatsapp.web लिखाया हूँ तो मैं इस पे इंटरप्रेस लिखाया हूँ उसके बाद insert plus tape से यह मैं चेक कर लेता हूँ कि windows ओपन हुआ है कि नहीं net slow होने के कारण अभी तक site पूरी तरह से open नहीं हुआ है WhatsApp Web document read only focused desktop icon 3 of 3 WhatsApp web Google Chrome icon 2 of 3 desktop icon WhatsApp Web Google WhatsApp Web document blank WhatsApp Web with pain address on HTTPS slash web.whatsapp.com unselected WhatsApp Web document blank WhatsApp Web document read only focused WhatsApp Web with pain address on HTTPS WhatsApp Web window address on search bar HTTPS slash web.whatsapp.com unselected WhatsApp Web document blank WhatsApp Web window address on search bar HTTPS WhatsApp Web window Google Chrome pane pane main toolbar pane view site information address on search bar edit selected HTTPS slash web.whatsapp.com unselected WhatsApp document WhatsApp keep me signed and check box checked अब देखे यह page अभी तरह ओपन हुआ है पूरी तरह से खुल चुका है तो सबसे पहले हम लोग यहां पर Home button को प्रेस करके पहले चेक कर लें WhatsApp WhatsApp है WhatsApp है यहां पर दिखे हैं बोल रहा है Use Ascan the phone से जो code है उसको Ascan करने बोल रहा है Checkbox check sign in Keep me sign in इसको बिल्कुल Mark ही रहने दे Reduce mobile data usage Connect list with six items Android यहां पर सब हम लोग Android से connect करा सकते हैं iPhone से कर सकते हैं Windows Phone से कर सकते हैं WhatsApp Blackberries कर सकते हैं तो अब यहां पर मैं Home प्रेस करता हूँ और QR code को scan करता हूँ अब मैं मॉबाइल से अपने smartphone से WhatsApp को open करता हूँ अब मैंने अपने मॉबाइल से WhatsApp को open कर लिया है उसके बार मोर पे चलते हैं WhatsApp का मोर जो बिल्कुल कोने में मॉबाइल करते हैं मॉबाइल दाया करते हैं आप्तों Timber सबस्क्राइब कि अनल यह एंड समय कि अनल सबस्क्राइब लॉष यह एँ लिए सबस्टाइब यह एँ मौर किलिक करने के बाद आपको मिलेगा वाट्सअप वेब को किलिक करें मौर किलिक किया वाट्सअप वेब को मैंने किलिक किया अब यहां पे बोल रहा हुआ अब मैं यहां पे क्यूआर प्रेश्च कर लेता हूं कि अब मैं अब पेरो करके चिक कर लेता हूं कि असकेन हुआ या नहीं मैंने अपने मोबैल से असकेन करने की कोसिस कर रही है यहां पर दिखिए असकेन मी बोल रहा है मैं यहां पर ट्राइ कर रहा हूँ लेकिन पता नहीं अब यहां पर कोड असकेन हो सुका है अब यह कोड देखिए बिल्कुल असकेन हो सुका है और जितने भी कॉंटेक्ट मेरे मोबाइल में थे मेरे वाटसप में जितने कॉंटेक्ट है वो बिल्कुल यहां पर आ गए है यहां पर देखिए यहां पर आप एक 59 प्याइब यहां मिन्स LDA जो लक्स पर डिफरेंटली अबल एक गुरूप है जिसमें मैंने जोइन कर रखिये वहां से एक मेसेज आया हुआ था तो यह मैंने वो मेसेज यह पर दिया अब मैं यहां पर किसी अपने फ्रेंट का नाम टाइप कर लेता हूँ जैसे कि कैलास यहां पर बिजे आ गया पता नहीं बिजे आया हुआ है का जब इसाया हुआ है पर स्यमेय आबाराले एंग ॥.. कैलास किसी कारण से केलास का नाम नहीं आ रहा है तो मैं अपने दूसरे फ्रेंड का नाम यहां पर टाइप करता हूं जैसे अनाई का मैंने पुरा नाम नहीं लिखा लेकिन उसके बाद इंटरपर्स करता है अब यहां पर देखिए अनाई का आगया है इसने मुझे मेसेज बेजा था अब मैं इसको मेसेज लिखता हूं हाई मैंने लिखकर सेंट कर दिया अब अब पर दो सब चेक कर तकते हैं कि आपका मेसेज सेंट हुआ है कि ने उसके पास गया कि नहीं 929 प्यम मैंने लिखा था हाई उसके बाद आप अप्लिकेशन में जाके अप्लिकेशन बटन को प्रेस करके आप इसके मेनू भी देख सकते हैं उसके बाद सभी कॉंटेक्ट को चेक कर सकते हैं यहां पर देखिए जितने भी सारे कॉंटेक्ट है वो आ चुके हैं तो इस तरह से आप वाट्सप को अपने डेक्स्टोप या लेट्टोप पे अचानिस एक्सेस कर सकते हैं विद स्क्रीन रीडर जैसे कि मैंने अभी NVIDIA स्क्रीन रीडर से एक्सेस कर रहा था अपने लेट्टोप में अगर अच्छा लगा तो लाइक अविस्ट करें और अपने जितने भी फ्रेंट्स हैं उनको अविस्ट करें जिन लोगों को इच्छा है कि वो अपने वाट्सप अपने लेट्टोप में चलाएं और जो कि अभी तक नहीं वो कर पा रहे हैं तो मेरा अगर वीडियो आप लोगों को हेल्फूल लगा तो अविस्ट लाइक करें और सब्सक्राइब भी जरूर करें थैंक यू करेंगर सब्सक्राइब